दोस्तों, अगर आप pf के मेंबर हैं और आपका pf में tax कट गया है, अगर tax कट गया है आप उसे चेक कैसे कर सकते हैं और चेक करने के लिए आपको कौन सी वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। ऑलरेडी एक वीडियो मैं बना चुका हूं जहां मैंने 8500 का दिखाया था कि TDS कट गया है। आज की वीडियो में मैं आपको जो दिखाऊंगा वो उन्हीं के दोस्त का है। दोनों ने एक ही साथ फॉर्म भरा, दोनों ने जो है 15G form नहीं भरा और दोनों का ही TDS कट गया। मेरा पहले परिचय जान लीजिए, मेरा नाम सागर है, मैं pf consultant हूं। जो यहाँ आप देखने जा रहे हैं ये किसी का असली काम है, फेक वीडियो नहीं है। बाकी चैनल्स पे अगर आपको फेक वीडियो मिलती है तो आपको उसके लिए आप उन्हें कुछ कह नहीं सकते हैं, लेकिन मेरे पार्ट में मैं आपको जो भी दिखा रहा हूँ ये एक रिजल्ट ओरिएंटेड होगा। मतलब जो मैंने बोला उसको मैंने प्रूव करके दिखा दिया हैंड टू हैंड। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं यहाँ सारा कुछ आपके सामने ओपन करने जा रहा हूँ। ये हम इनकम tax की वेबसाइट खोल रहे हैं। इनकम tax की वेबसाइट पे आ गए। अगर आपने पहले कभी आईटीआर नहीं भरी है तो आपको करना होगा रजिस्टर। रजिस्टर करने में आपको डालना होगा अपना पैन नंबर। पैन नंबर डाल के वैलिडेट करना होगा। नाम, address, mobile number, email ID, ये सारी चीज़ें वेरीफाई कीजिए। वेरीफाई होने के बाद जब आपके पास आपका पासवर्ड आ जाए, जो uan, जैसे uan में आपके पास uan पासवर्ड होता है, यहाँ जो आपका uan नंबर होता है वो आपका पैन नंबर ही होता है। मतलब लॉगिन करने के लिए आपको आपका पैन नंबर हो गया और साथ में ही आपका जो पासवर्ड आप खुद बना रहे हैं वो हो गया। तो मैं यहाँ लॉगिन करके आपको चेक करवा देता हूँ कि यहाँ पे कितना ज़्यादा इनका TDS वगैरह कटा है। तो यहाँ सबसे पहले हमने अपना यूज़र आईडी के तौर पे अपना पैन नंबर इस्तेमाल किया है। इसके बाद हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ टिक बॉक्स आता है, यहाँ आप अपने मनपसंद की बात लिख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे अपना पासवर्ड आपको एंटर करना है, फिर आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने इस तरह नज़र आ जाएगा। देखिए, अगर आप अपना TDS सही समय पे क्लेम नहीं करते हैं तो फिर आप बाद में उसको क्लेम नहीं कर पाएंगे और वो एक तरह से सरकार आपको कभी वापस नहीं देगी। तो आप समझिएगा कि अगर आपका एक साल के दौरान, ये कौन से साल की हम बात कर रहे हैं, ये हम बात कर रहे हैं 23-24 की। अभी जो 23-24 साल है वो ख़त्म हो चुका है और आज है 19 जून। 19 जून से आज से आपके पास 31 जुलाई तक का टाइम है। आप 31 जुलाई तक इस आईटीआर को भर सकते हैं। अगर ये डेट एक्सटेंड हो गई तो फिर ये आगे भी टाइम मिल सकता है आपको, लेकिन आप 31 जुलाई से पहले अपनी आईटीआर भर के अपना TDS रिफंड ले सकते हैं। कहाँ पे चेक करना है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। चेक करने के दो जरिए हैं। सबसे पहला है जो लेटेस्ट मेथड है एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट, वहाँ आप देख सकते हैं। और दूसरा मेथड होता है जो पुराना मेथड है 26AS। ये दोनों ही मेथड है जहां आपको नज़र आएगा कि आपका कितना pf था और उस pf पे कितना tax कटा है। जो pf के अंदर tax कटता है वो 10% TDS कटता है। ये जो TDS है इसे आप 100% रिटर्न ले सकते हैं। अगर आपकी सालाना इनकम जो है वो अभी आज के हिसाब से बता रहा हूँ, आज के हिसाब से अगर न्यू टैक्स रिजीम में जाएंगे सात लाख, एक अमाउंट कह रहा हूँ सात लाख, सात लाख से अगर कम की इनकम है तो आपका कोई भी tax नहीं कटना चाहिए। और हम यहाँ पे इस tax को रिफंड लेने वाले हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको यही समझाएंगे कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपका tax वगैरह कटा है और कहाँ से आप देख सकते हैं। तो मैंने इसे एक बार रिफ्रेश कर दिया। रिफ्रेश करेंगे तो हमारे पास ऊपर ये इस तरह का आ जाएगा। सेशन एक्सपायर हो गया, कोई बात नहीं, वापस देखिए, वो आपको एक्सप्लेन करने में टाइम लगता है। अगर मेरे को खुद से काम करना है तो ये दो मिनट का काम होता है। यहाँ ई फाइलिंग पे गए, इनकम टैक्स रिटर्न पे गए, पहले आसान तरीका देखिए, एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट पे गए, प्रोसीड पे गए, प्रोसीड पे एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट पे गए, फाइनेंशियल ईयर आपको सिलेक्ट होके आ रहा है, आपका नाम, आपका पैन नंबर नज़र आ रहा है, एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट फिर से टच करना है और यहाँ नीचे आपको नज़र आ जाएगा कि आपका क्या-क्या यहाँ पे काम हुआ है। तो काम होने के सेंस में यहाँ बताया जा रहा है कि आपका इस सेक्शन के अंदर में पैसा कटा है, आपका pf था sixty seven thousand four hundred ninety rupees और इसका टेन परसेंट आपका TDS के तौर पे कटा होगा। ये कैसे चेक होगा, यहाँ टच करेंगे तो आपको नीचे एक लाइन नज़र आ रही है कि ये आपका उनतीस फरवरी 2024 को कटा है, दस परसेंट TDS कटा है। यही चीज़ आप यहाँ पे जब डिमांड एंड रिफंड्स में आएंगे, पेमेंट ऑफ टैक्सेस में आएंगे, तो आपको अगर आपने कोई tax भरा होगा तो वो नज़र आ जाएगा। फिलहाल अगर कहीं भी TDS कटा है, चाहे आप नौकरी करते हुए आपका tax कटा हो, चाहे आपके एफडी पे tax कटा हो, सारी जानकारी आपको यहाँ TDS वाले हिस्से में मिल जाएगी। ठीक है, अब हम दूसरा तरीका देख लेते हैं। दूसरा तरीका देखने की वैसे ज़रूरत नहीं है, इसी से हमें जानकारी पर्याप्त मिल जाती है। लेकिन कुछ लोगों को पुराना आइडिया हो सकता है कि इस तरह का कुछ निकलता था, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ वो कैसे निकलता है। इनकम टैक्स रिटर्न पे गए, यहाँ पे हमें जाना है 26 AS पे, ये हम आ गए, उसके बाद यहाँ आ गए, उसके बाद यहाँ आ गए, उसके बाद एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट पे आ गए, असेसमेंट ईयर 24-25 आएगा, HTML आएगा, व्यू आएगा। व्यू करते ही आपको यहाँ नीचे नज़र आ गया है कि आपका जो है pf ऑफिस वापी ने काटा है pf और sixty seven thousand four ninety rupees पे काटा है, टेन परसेंट TDS कटा है और ये अब आपको रिफंड मिल जाएगा। तो अगर आपने पहली वीडियो देखी हो तो वहाँ भी वापी ऑफिस नहीं काटा था और यहाँ भी वापी ऑफिस नहीं काटा है, तो इसमें pf ऑफिस का कोई रोल नहीं है। कोई भी pf ऑफिस होगा, अगर आप फिफ्टीन जी नहीं लगाएंगे तो आपका tax कटेगा ही कटेगा। क्या कंडीशन है देखो, अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो समझ लो फिफ्टीन जी कब भरना है।
15G तभी भरना है जब आपकी सर्विस पाँच साल से कम हो और pf का अमाउंट, pf का अमाउंट बता रहा हूँ, पेंशन को मत जोड़िएगा, pf का अमाउंट पचास हज़ार से ज़्यादा हो। जैसे यहाँ sixty seven thousand four ninety है, मतलब क्या हुआ, पचास हज़ार से ज़्यादा है तो टेन परसेंट TDS cut गया, ठीक है। यहाँ टेन परसेंट जो कटेगा वो पूरे पे कटेगा, ऐसा नहीं कि पचास हज़ार से ऊपर जितना होगा उस पे कटेगा, ठीक है ना। पचास हज़ार से ऊपर मतलब सत्रह हज़ार ऊपर हुए, सत्रह हज़ार का टेन परसेंट कटता तो सत्रह सौ कटता, लेकिन यहाँ क्या हुआ है, यहाँ पे पूरे पूरे सिक्सटी सेवन थाउजेंड पे काट लिया गया है। और बस एक ही वजह थी कि फिफ्टीन जी फॉर्म नहीं भरा गया था। तो सही तरीके से फिफ्टीन जी फॉर्म भरना चाहिए। जब नाइनटीन टेन सी की बात हो, टेन सी में कोई फिफ्टीन जी की बात नहीं है, नाइनटीन में फिफ्टीन जी लगता है। फिफ्टीन जी अगर आपने नहीं लगाया और TDS आपका कट गया है तो भी ज़्यादा घबराने जैसी बात नहीं है, ये TDS आसानी से रिफंड मिल जाता है। मोस्टली केसेस में ये एक हफ्ते दस दिन के अंदर ही आपका रिफंड आ जाता है। बस रिटर्न प्रोसेसिंग की बात होती है, कई बार रिटर्न देर से प्रोसेस होती है, प्रोसेस होने के दो तीन दिन के अंदर ही आपका रिफंड आपको मिल जाएगा, ठीक है। प्रोसेसिंग में दस दिन लग जाए, पंद्रह दिन लग जाए, एक महीना लग जाए, अगर आईटीआर फाइल कर देंगे उसके बाद आपके हाथ से चीज़ निकल गई, अब इनकम tax के पास चली गई, अभी इनकम tax के ऊपर है कि वो कितने जल्दी आपके रिटर्न को प्रोसेस करके आपको रिफंड दे देता है। तो आशा करूंगा ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आप खुद से अपना रिटर्न फाइल करना चाहें आप खुद से कर सकते हैं। मुझसे अगर आईटीआर फाइल करवाना चाहें, चाहे आपकी किसी भी तरह की इनकम हो, चाहे आपकी सैलरी हेड की इनकम हो, चाहे आपकी बिजनेस हेड की इनकम हो, चाहे आपकी अदर सोर्सेज ऑफ इनकम हो, चाहे आपका पीजीबीपी हो, चाहे आपका जो है, अ, कैपिटल गेन हो, इंट्राडे ट्रेडिंग हो, सभी तरह की आईटीआर एक से लेके सात तक हम आईटीआर भर सकते हैं। आप उसके लिए हमें संपर्क कर सकते हैं। मिलेंगे हम अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।